Cleavage and its patterns. First the contents, defining cleavage, animal pole and vegetal pole of egg, synchronous and asynchronous divisions, and distribution of yolk affects the cleavage pattern. So what's the definition of cleavage? Student, cleavage का लफ्ज़ी मतलब भी होता है डिवाइड करना। तो इस तरह से Cleavage जब वंस जाइगोट इज़ फॉर्म्ड, जब जाइगोट बन जाता है फर्टिलाइजेशन के बाद, तो जाइगोट के अंदर होने वाली सेल डिवीजन्स को ओवरऑल जो है Cleavage का नाम दिया जाता है। So basically these are cleavage क्या है, it is actually the cell divisions which are taking place in the during the embryonic development. Embryonic development के दौरान, अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान जो सेल डिवीजन्स हो रही हैं उसको हम Cleavage का नाम देते हैं। तो इसका मतलब ये होगा जब जाइगोट डिवाइड करके दो सेल्स बनाएगा, दो सेल्स आगे डिवाइड होकर फोर सेल्स, फोर से एट सेल्स, तो ये जो अर्ली डेवलपमेंट होगी, अर्ली जो इसकी जो है वो सेल डिवीजन हो रही है, इसको हम Cleavage का नाम देते हैं। Cleavage के लिए अगर हम देखें, चूँकि सेल ने डिवाइड करना है, तो अगर हम सेल को गौर देखें तो सेल का जो जाइगोट है, फर्टिलाइज एग, जाइगोट का दूसरा नाम फर्टिलाइज एग है। जाइगोट या फर्टिलाइज एग जो है इसके आमतौर पर दो पोल्स होते हैं। आमतौर पर एक साइड के ऊपर योक की अमाउंट ज़्यादा होती है, जबकि दूसरी साइड के ऊपर साइटोप्लाज्म ज़्यादा होता है। एग का वो रीजन या वो एंड जिस तरफ साइटोप्लाज्म की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, जिस तरफ साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म ऑर्गेनेली जिसमें राइबोसोम्स आ जाएंगे, माइटोकॉन्ड्रिया आ जाएंगे, वो ज़्यादा होती हैं, that is called the animal pole. और एग का वो एंड या फर्टिलाइज एग का वो एंड जिस तरफ योक की अमाउंट ज़्यादा होती है, that is called the vegetal pole. It's animal pole and the vegetal pole. आमतौर पर जो एनिमल पोल होता है ये थोड़ा डार्क कलर का होता है, जबकि वेजिटल पोल में चूँकि योक होता है इसलिए थोड़ा सा लाइट इन कलर होगा, येलोइश इन कलर होता है। अगर हम Cleavage की बात करें तो जैसे ही सेल डिवीजन स्टार्ट होगी जाइगोट से, जब जाइगोट डिवाइड करके दो सेल्स बना देगा तो अब हम इसको जाइगोट नहीं कहेंगे, now it is the embryonic stage. अभी embryo two cell embryo stage है, टू सेल से फोर सेल्स बनेंगे। तो जैसे ही जाइगोट डिवाइड करके दो सेल्स बना देगा, दैट इज़ द एम्ब्रियो। अब उसको जाइगोट नहीं करेंगे बल्कि सिंगल सेल जाइगोट है, जैसे दो सेल्स बन गए दैट इज़ द एम्ब्रियो। अच्छा, शुरू की डिवाइड अगर सेल डिवीजन को देखें, all the cells they divide at the same time. शुरू की सेल डिवीजन में सारे सेल्स एक ही दफ़ा डिवाइड कर रहे होते हैं, तो इसको हम कहते हैं it is the synchronous cell division. ये सेल डिवीजन क्या है? सिंक्रोनस है, इकट्ठी हो रही है। लेकिन जैसे ही एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट आगे बढ़ती है, जब सेल्स का नंबर ज़्यादा हो जाता है तो फिर कुछ सेल्स डिवाइड कर रहे होते हैं, कुछ सेल डिवाइड करने की तैयारी कर रहे होते हैं। Means all cells are not dividing at the same time. जब सेल सारे के सारे एक ही दफ़ा डिवाइड नहीं कर रहे हैं, they are that is called the asynchronous cell division. तो हम इसको कहेंगे सेल क्या हो गया, ये एसिंक्रोनस हो गए हैं। सिंक्रोनाइज का मतलब होता है इकट्ठे, एसिंक्रोनाइज का मतलब है अलग अलग, यानी एसिंक्रोनस सेल डिवीजन हो गई है।
अच्छा, जैसे अभी हमने कहा कि कुछ सेल्स जो है वो रैपिडली डिवाइड कर रहे होते हैं, कुछ सेल्स स्लोली डिवाइड कर रहे होते हैं। आमतौर पर जिन सेल्स के अंदर योक की अमाउंट मौजूद होती है उनके अंदर सेल डिवीजन का प्रोसेस थोड़ा स्लो होता है, और जिन सेल्स के अंदर साइटोप्लाज्म की अमाउंट ज़्यादा है, योक की अमाउंट कम है, उन सेल के अंदर जो सेल डिवीजन का स्पीड है वो ज़्यादा होती है। तो इसलिए अमाउंट ऑफ योक जो है it affects the cleavage process, cell division के प्रोसेस को इफेक्ट करती है। कैसे? जैसे अभी हमने बात की कि जो जाइगोट या फर्टिलाइज जाइगोट तो उसकी एक तरफ योक ज़्यादा होता है, दूसरी तरफ साइटोप्लाज्म ज़्यादा होता है। साइटोप्लाज्म में सेल डिवीजन की स्पीड ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वहाँ ज़्यादा नंबर ऑफ सेल्स बनते हैं। जबकि जो वेजिटल पोल है जहाँ योक ज़्यादा होती है वहाँ सेल डिवीजन स्लो होती है और बड़े बड़े सेल्स बनते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ यूनिफॉर्म अगर योक थोड़ी अमाउंट में मौजूद है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट है, तो यूनिफॉर्म सेल्स बनेंगे। लेकिन अगर जिधर योक कम है उधर स्मॉल सेल, जहाँ योक ज़्यादा होगा वहाँ लार्जर साइज़ के सेल्स जो हैं वो बनेंगे। तो सिंपली इवन कुछ सेल्स के अंदर, जैसे अगर हम बर्ड्स की बात करें या रेप्टाइल्स की बात करें, वहाँ ज़्यादातर एरिया में योक बहुत ज़्यादा होता है, जो जहाँ वो योक बहुत ज़्यादा होगा वहाँ सेल डिवीजन होगी ही नहीं। तो सेल डिवीजन के पैटर्न को या Cleavage के पैटर्न को जो है वो योक जो है वो डायरेक्टली इफेक्ट करता है।